हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर हाजिर हो गए हैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF paramedical staff के ट्रेडमैन के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस के बारे में। दोस्तों जितने भी आज की इस वीडियो में हम जीके के क्वेश्चन कराने वाले हैं, ये सभी क्वेश्चन आपके सीआरपी ट्रेडमैन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं, जो कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ में, वीडियो को लास्ट कर, लास्ट तक एक बार ज़रूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन, जो कि जीके मतलब जनरल अवेयरनेस से रहने वाला है और ये सभी क्वेश्चन आपके सीआरपी ट्रेडमैन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं। देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत के उच्चतम न्यायालय को प्राप्त है। तो क्या प्राप्त होता है दोस्तों भारत के उच्चतम न्यायालय को? ऑप्शन ए मूल अधिकार क्षेत्र, ऑप्शन बी है परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र, ऑप्शन बी है अपीलीय और परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र, या फिर ऑप्शन डी है हमारा मूल अपीलीय और परामर्शदायी अधिकार अधिकार क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? भारत के उच्चतम न्यायालय को इनमें से क्या प्राप्त होता है, जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन डी के साथ में, भारत के उच्च न्यायालय को मूल अपीलीय और परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र प्राप्त होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, देश में पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो वो कौन सा है? ऑप्शन ए योजना समिति, ऑप्शन बी केंद्रीय मंत्रिमंडल, ऑप्शन सी सांसद, या फिर ऑप्शन डी है राष्ट्रीय विकास परिषद। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन डी के साथ में, राष्ट्रीय विकास परिषद। देश में पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो वो है राष्ट्रीय विकास परिषद। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन, कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज स्थापित करने का प्रबंध करता है? क्या है? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज स्थापित करने का प्रबंध करता है? तो देखते हैं, ऑप्शन ए अनुच्छेद 36, ऑप्शन बी अनुच्छेद 39, ऑप्शन सी अनुच्छेद 40, या फिर ऑप्शन डी में अनुच्छेद 48। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 पंचायती राज स्थापित करने का, ये दोस्तों प्रबंध नहीं है, उपबंध है, उपबंध करता है, उपबंध करता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 40। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निजी स्वतंत्रता का एक अधिकार है? तो इनमें से कौन सा निजी स्वतंत्रता का एक अधिकार? ऑप्शन ए परमादेश, ऑप्शन बी है बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन सी हमारा अधिकार परीक्षा, या फिर ऑप्शन सी है, ऑप्शन डी है हमारा उत्प्रेरण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? निजी स्वतंत्रता का एक अधिकार इनमें से कौन सा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जल्दी से बताइए टिक करके। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, बंदी प्रत्यक्षीकरण। निजी स्वतंत्रता का एक अधिकार हो जाएगा इनमें से बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय के उद्देश्य का उल्लेख भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? क्या सामाजिक न्याय के उद्देश्य का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? देखते हैं। ऑप्शन ए अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन बी अनुच्छेद सोलह, ऑप्शन सी अनुच्छेद पंद्रह, या फिर ऑप्शन डी उद्देश्य का मतलब कि प्रस्तावना में। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी टिक करो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, अनुच्छेद सोलह में। सामाजिक न्याय के उद्देश्य का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद सोलह में किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन है हमारा, ऐसे व्यक्ति को अदालत में पेश करने के लिए जिसमें गुम या हिरासत होने की शंका हो, उच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय की निम्नलिखित में से कौन सी रेट नहीं है दोस्तों, ये रीट, कौन सी रीट मांगी जाती है? उस न्यायालय में कौन सी रीट मांगी जाती है? देखते हैं। ऑप्शन ए परमादेश, ऑप्शन बी है अधिकार परीक्षा, ऑप्शन सी बंदी प्रत्यक्षीकरण, या फिर ऑप्शन डी हमारा उत्प्रेषण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन सी के साथ में, ऐसे व्यक्ति अदालत में पेश करने के लिए जिसे जिसके गुम या हिरासत होने की शंका शंका हो, उसे के लिए न्यायालय को न्यायालय को क्या देना पड़ता है? उसे बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट देनी पड़ती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सर्विस टैक्स की उगाही का दायित्व किस पर है? सर्विस टैक्स की उगाही का दायित्व दोस्तों किस पर होता है? ऑप्शन ए आयकर विभाग, ऑप्शन बी है केंद्रीय उत्पाद शुल्क विभाग, ऑप्शन सी है राज्य या संघ शासित क्षेत्र का वाणिज्य विभाग, या फिर ऑप्शन डी हमारा डाक विभाग। तो इसका राइट आंसर क्या, जल्दी से बताइए। टैक्स सर्विस टैक्स की उगाही कौन करता है, जल्दी बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, केंद्रीय उत्पाद शुल्क विभाग। सर्विस टैक्स की उगा, उगाही का दायित्व केंद्रीय शुल्क सॉरी केंद्रीय उत्पाद शुल्क विभाग करता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, अप्रत्यक्ष कर का भार मुख्यतः किन किन्हें वहन करना पड़ता है? क्वेश्चन है दोस्तों, दोबारा देखते हैं। क्वेश्चन हमारा, अप्रत्यक्ष कर का भार मुख्यतः किन्हें वहन करना पड़ता है? तो देखते हैं, ऑप्शन ए निर्माताओं को, ऑप्शन बी व्यापारियों को, ऑप्शन सी उपभोक्ताओं को, या फिर ऑप्शन डी है करदाताओं को। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अप्रत्यक्ष कर का भार जो वो किन्हें वहन करना पड़ता है? तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन सी के साथ में, उपभोक्ताओं को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना करते समय निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता नहीं होती है? क्या है दोस्तों क्वेश्चन? सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना करते समय इनमें से किसकी आवश्यकता नहीं होती है? देखते हैं। ऑप्शन ए निवल विदेशी निवेश, ऑप्शन बी है निजी निवेश, ऑप्शन सी है नागरिकों की प्रति व्यक्ति आय, या फिर ऑप्शन डी है सरकार द्वारा वस्तुओं की खरीद। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, निजी निवेश। सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना करते समय इन किसका किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो वो निजी निवेश की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान के बीच रेल सेवा थार एक्सप्रेस भारत में कहाँ से शुरू होती है? भारत और पाकिस्तान के बीच में दोस्तों कौन सी ट्रेन चलती है? तो वो चलती है आपकी थार एक्सप्रेस। और ये भारत में कहाँ से जाती है पाकिस्तान के लिए? देखते हैं। Option A Jaisalmer, option B Jodhpur, option C Bikaner, या फिर ऑप्शन डी है बाड़मेर। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी से टिक करके बताओ। भारत से जाने वाली पाकिस्तान के बीच में, भारत और पाकिस्तान के चल, बीच में चलने वाली ट्रेन है थार एक्सप्रेस, और ये भारत में कहाँ से जाती है पाकिस्तान के लिए, कहाँ से निकलती है, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जोधपुर। भारत से पाकिस्तान जाने वाली ट्रेन जोधपुर से शुरू होती है, जोधपुर से पाकिस्तान के लिए जाती है। कौन सी जाती है ये भी पूछा जा सकता है, तो वो थार एक्सप्रेस ट्रेन का नाम हो जाएगा। थार एक्सप्रेस पाकिस्तान और भारत के बीच में चलने वाली ट्रेन है, और भारत से कहाँ से स्टार्ट होती है पाकिस्तान के लिए? जोधपुर से जाती है पाकिस्तान के लिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण के अध्यक्ष कौन हैं? कौन है दोस्तों विश्व बैंक अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण के अध्यक्ष कौन है? जल्दी बताओ। Option A Robert Jovic, option B है Pascal Lamy, option C Mohamed ElBaradei, या फिर ऑप्शन डी में हमारा मार्गेट चैन। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी बताओ। विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? जल्दी टिक करके बताइए इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, रॉबर्ट जियोविक। विश्व बैंक मतलब अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण के अध्यक्ष हैं आपके रॉबर्ट जियोविक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित राज्यों में से एक में उसकी कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या की प्रतिशतता अधिकतम है, तो वो कौन सा राज्य है? Option A Chhattisgarh, option B Madhya Pradesh, option C Mizoram या फिर ऑप्शन डी है राजस्थान। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में मिजोरम। मिजोरम क्या है? ये कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या की प्रति-, प्रतिशतता इसमें अधिकतम है। किसमें? मिजोरम में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आप CRPF paramedical staff tradesman के रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Education person से प्रीवियस ईयर के जो हमारे क्वेश्चन पेपर कराए जा रहे हैं आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं, उससे आपको ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। तो देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय वायुयान पहचान चिन्ह पंजीकरण पूर्व प्रत्यय है? तो कौन सा है वो? Option A A T, option B है V T, option C I X या फिर ऑप्शन डी है वी एक्स। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में वी टी। वी टी क्या हो जाएगा ये? ये हमारे अंतर्राष्ट्रीय वायुयान का पहचान चिन्ह पंजीकरण हो जाएगा। क्या? वी टी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं होता? कौन सा नहीं होता किसमें? जर्मन सिल्वर में इनमें से कौन सा नहीं होता है? देखते हैं। Option A copper, option B nickel, option C हमारा सिल्वर या फिर ऑप्शन डी जिंक। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। जर्मन सिल्वर में क्या नहीं होता है? तो वो सिल्वर नहीं होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो किसने प्रस्तुत किया? क्या ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह सिद्धांत ये किसने प्रस्तुत किया था? देखते हैं। Option A W C Banerjee, option B Dadabhai Naoroji, option C है गोपाल कृष्ण गोखले या फिर ऑप्शन डी महात्मा गांधी। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में दादा भाई नौरोजी। ब्रिटिश साम्राज्य के बाद मतलब ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह सिद्धांत दादा भाई नौरोजी, नौरोजी ने प्रस्तुत किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पहला भारतीय कमांडर इन चीफ कौन था? क्या पूछा है? पहला भारतीय कमांडर इन चीफ कौन था? तो कौन था देखते हैं। Option A general K S Thimayya, option B है general K K M Cariappa, option C है एस एच एफ जे मानकशो, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? पहला भारतीय कमांडर इन चीफ कौन था? तो इसका राइट आंसर दो जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन बी के साथ में, जनरल के एम करियप्पा भारतीय कमांडर इन चीफ थे। ये कौन से ये थे? ये पहले भारतीय कमांडर इन चीफ थे। कौन? General K M Cariappa. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पुस्तक टू लाइव्स के लेखक हैं किसका? टू लाइव्स पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? देखते हैं। Option A Vikram Seth, option B है James Patterson, option B option C हमारा वेद मेहता, या फिर ऑप्शन डी में हमारा खुशवंत सिंह। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी बताओ। टू लाइव्स पुस्तक के लेखक का नाम बताना है, बताइए। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों ऑप्शन ए के साथ में, विक्रम सेठ। टू लाइव्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो विक्रम सेठ हो जाएंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सी मध्य भारतीय निर्यात की प्रमुख सॉरी प्रमुख मद है? क्या है? मतलब कि क्या बोला गया है? निम्न निम्न में से कौन सी मध्य भारतीय निर्यात की निर्यात की प्रमुख मद है? तो कौन सी है वो? Option A computer chip, option B है पोटैटो चिप, ऑप्शन सी वस्त्र, या फिर ऑप्शन डी में कार इंजन। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी बताओ। दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, वस्त्र। भारतीय निर्यात की प्रमुख मद क्या है? तो वो है वस्त्र। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, मृदा पूर्ति को कम करके मृदा स्फीति को रोकने के रोकने की प्रक्रिया कहलाती है। तो क्या कहलाती है? मतलब मृदा पूर्ति को कम करके मृदा स्फीति को रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? देखते हैं। ऑप्शन ए लागत धिक्य स्फीति, ऑप्शन बी है मांग सॉरी मांगाधिक्य स्फीति, ऑप्शन सी है विस्फीति, या फिर ऑप्शन डी है प्रत्यव स्फीति। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? जल्दी टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, विस्फीति। मृदा पूर्ति को कम करके मृदा स्फीति को रोकने की प्रक्रिया विस्फीति कहलाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का कौन सा भाग संबंधित है? किसके साथ? राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का कौन सा भाग संबंधित है? ऑप्शन ए भाग एक, ऑप्शन बी भाग तीन, ऑप्शन सी है भाग चार, या फिर ऑप्शन डी भाग पाँच। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, भाग चार संबंधित है। किसके साथ में? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का भाग चार संबंध रखता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रीट जारी की जा सकती है? तो बताइए, ऑप्शन ए दो प्रकार, ऑप्शन बी तीन प्रकार, ऑप्शन सी पांच प्रकार, या फिर ऑप्शन डी है छह प्रकार। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? बाहर सॉरी उच्च न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रीट जारी की जाती है, जल्दी बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन सी के साथ में, पांच प्रकार की रीट जारी की जा सकती है। किसके अनुसार? उच्च न्यायालय के द्वारा पांच प्रकार की रीट जारी की जा सकती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो इनमें से कौन सा देश है जो सार्क का सदस्य नहीं है? Option A Bangladesh, option B Bhutan, option C Maldives, या फिर ऑप्शन डी है म्यांमार। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन डी के साथ में, म्यांमार। सार्क का सदस्य देश इनमें से कौन सा नहीं है? तो वो हो जाएगा म्यांमार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक राष्ट्रीय पुनर्निर्माण के अध्यक्ष कौन है? तो ये अभी पहला क्वेश्चन रिपीट हो गया है। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी से बताइए। मैंने इसका राइट आंसर आपको बता दिया है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन ए रॉबर्ट जियोविक। विश्व बैंक राष्ट्रीय पुनर्निर्माण के अध्यक्ष कौन है? तो वो है आपके रॉबर्ट जियोविक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में उसे नीचे वाली परत, सॉरी वायुमंडल में सबसे, ये सबसे हो जाएगा दोस्तों, वायुमंडल में सबसे नीचे वाली परत, परत है ये दोस्तों, परत, सबसे नीचे वाली परत को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन क्या है हमारा, वायुमंडल में सबसे नीचे वाली परत को क्या कहा जाता है दोस्तों? ऑप्शन ए क्षोभ मंडल, ऑप्शन बी बहिर्मंडल, ऑप्शन सी आयन मंडल, या फिर ऑप्शन डी हमारा समताप मंडल। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन ए के साथ में, क्षोभ मंडल। वायुमंडल में सबसे नीचे, नीचे वाली परत को क्षोभ मंडल कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, रेखांश की प्रत्येक डिग्री के लिए किस जगह के स्थानीय समय में ग्रीनविच समय में कितना अंतर होता है? तो कितना अंतर होता है? ऑप्शन ए दो मिनट, ऑप्शन बी है हमारा चार मिनट, ऑप्शन सी है हमारा छः मिनट या फिर ऑप्शन डी में आठ मिनट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन बी के साथ में चार मिनट। कितना अंतर पाया जाता है? तो वो पाया जाता है आपका चार मिनट का अंतर, चार मिनट। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आप CRPF paramedical staff के ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारे यूट्यूब चैनल Education person पर ट्रेडमैन से रिलेटेड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर कराए जा रहे हैं, तो आप उनको एक बार ज़रूर ज्वाइन करें, जिससे कि आपके रिटन एग्जाम में आपको उनसे बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।